इरान में 22 साल के महसा अमिनी की पुलिस कश्टरडी में मौत के विरोध प्रदर्सन अभी थमे नहीं थे कि एक और मामला सामने आ गया जी हां आपको बता दे कि जहदान सहर में 15 साल की बलोष लड़की से रेप के विरोध में प्रदर्सन हुए इन्हें रोकने के लिए पुलिस ने अपनी फायरिंग सुरू कर दी जिसमें 36 लोगों के मारे जानी की खबर है वही गुस्साए लोगों ने सरकारी आफिस और पुलिस स्टेशनों में आग लगा दी नवाज के बाद बलोष समुदाय के लोग सड़कों पर भी उतर आए और इसके साथ उन्होंने नारे वाजी सुरू कर दी जिसके बाद पुलिस ने फायरिंग की दरसल मामला पुलिस कमांडर पर एक 15 साल की लड़की के साथ बलत कार के आरोप लगे थे वही इरान के प्रमुख सुन्नी धर्व गुरू मौलवी अब्दुलहदीम ने इस लड़की से रेव की पुष्ट की थी आपको बता दे कि इरान के दच्चिर पूर्वी सिरस्तान और बलोचिस्तान प्रांत में सुन्नी बलोच अबादी रहती है वही आरोपी कमांडर का नाम कर्णल इब्राहिम खूचा कर रही है वह सिया मुस्लिम धर्म से आता है वही पीड़ता लड़की सुन्नी है आपको बता दे कि बलोच समुदाय के नेताओं ने भी इस घटना के विरोध में प्रदर्सन का आवाहन किया विरो रिपोर्ट आईपियन